भारी बारिश के वीच बापु को जमानत न मिलने के विरोध में उनके समर्थों को ने राजगार से लेका जंतर मंतर तक विरोध मार्च निकाला। बारिश के कारण शुरू में भक्तों की भीड कुछ कम दिखी लेकिन दोपहर तक हजारों समर्थक उमर पड़े। ग्रफ्तारी के एक साल बार दिबापु को जमानत में मिलने से उनके भक्त खासे नाराज और उदास दिखे। ये विरोध मार्च राजगार्ट से शुरू होका संसत भवन तक जा रहा था। लेकिन दिल्ली पुलिस ने इसे रोक दिया। इसको लेकर बापु के भक्त खासे नाराज दिखे। बाद निपारलेमेटी स्ट्रीट ठाने के आगे बैटक कर विरोध जताया। पुलिस के समझाने के बाद सभी समर्थक सादू संतों के साथ जंतरमंतर पहुंचे और बापु की याद में सतसंग किया। हमारी मांगी ये हमारे बापु जी निर्दोश हैं उनको छोड़ दिया जाए। उनका कोई भी कसूर नहीं। आसरां के समर्थक आज भारी बारिश के बावजूद तिली के राजखाश जाए। भारतिय नारी रक्षा सेवा संग की महिलाओं ने उनके रिहाई की मांग को लेकर एक रैली निकाली और सरकार को इक यापन भेजा। रैली में शामिल लोगों का कहना है कि आसरां बापु ने दोश हैं और उन्हें जल रिहा किया जाए। आरी रक्षामान जो के एक NGO है मैं उसकी प्रेसिडेंट हूँ और आज की रैली का हमारा मुद्दा बहुत ही महत्तुपूर्ण है बहुत सुन्रेजन शीरे भाया। हमें तो बारिश का कुछ पता ही ही चैज़ा हमें तो लग रहा है एक इश्यर हमने आश्यरवाद दे रहे है कि शाबाज मेरी बच्चियों जिन संस्कार दिये उनके लिए सड़प पे अब उसरो। दिले में आज आसाराम समर्थकों ने राजगाट से लिए पारलिमेंट इस्ट्रीट तक प्रदेशन किया विछले साल आज ही के दिन आसाराम को गिरफ्तार किया गया था। समर्थकों का कहना है कि आसाराम को फ़साया जा रहा है, साथी घलत सर्ये से उन पर पास्कों लगाया गया है। दिली के जंतमंतर पर काफी ज़्यादात में महिलाओं ने उतर का प्रदेशन किया, ये प्रदेशन बापू आसाराम के समर्थन में था। आशाराम बापू को गरफतार हुए एक साल पूरा हो चुका है आशाराम पर एक नावालिक लड़की में शारेरिक पीरन का मामला दर्श कराया था जिसके बाद आशाराम को रायस्तान पुलिस ने गरफतार किया था एक साल पूरा होने के बाद आशाराम बापू के समर्थको ने चंतमंतर परपरदशन किया जिसमें काफी तादात में महिलाएं नजर आई हम ये चाहते हैं कि हमें नयाय मिले आपने ऐसा भी कहा कि कानून की तरफ कानून तो जाच परताल कर रहा है हमारी कानून से यही तो मांगे कि कानून की तरफ से सही जाच परताल होनी चाहिए इतने followers अगर इस मैदान में उत्रे हैं तो क्यों उत्रे हैं क्योंकि उनकी आस्था दाव पे लगी